नमस्कार, आप देख रहे हैं Punjab Kesari. मैं हूँ आपके साथ प्राची। Tamilnadu अभी तक चक्रवाती तूफान मिचौंग के प्रभाव से उभर भी नहीं पाया है। इसी बीच राज्य में एक बार फिर भीषण बारिश का अलर्ट जारी किया गया। रविवार देर रात और सोमवार की सुबह के बीच यहाँ हुई बारिश से कई इलाकों में बाढ़ के हालात पैदा हो गए हैं। खासकर थूथुकुडी में तो सड़कों से लेकर लोगों के घरों में भी पानी भरा देखा गया। Tamilnadu के जिन जिलों में बारिश की वजह से बाढ़ जैसे हालात हैं, उनमें तिरुनेलवेली, तूतीकोरिन, तेनकासी और कन्याकुमारी जिला शामिल हैं। तूतीकोरिन के तिरुचेंदूर में तो रात के डेढ़ बजे तक सिर्फ पंद्रह घंटों के अंदर ही साठ सेंटीमीटर तक बारिश हुई है। वहीं इसी दौरान तिरुनेलवेली के पालयमकोट्टई में छब्बीस सेंटीमीटर पानी गिरा। कन्याकुमारी में इन पंद्रह घंटों में सत्रह दशमलव तीन सेंटीमीटर बारिश हुई है। इन जिलों में भारी बारिश की वजह से बांधों का पानी भी छोड़ा गया, जिसकी वजह से कई इलाकों में सड़कें लबालब भर गई हैं। इससे जुड़े कई वीडियो वायरल हो रहे हैं, जिनमें घरों में पानी भरा देखा जा सकता है। इसी बीच जिलाधिकारियों को बांधों से पानी छोड़ने और जनजीवन का ध्यान रखने का भी अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विज्ञान विभाग ने रविवार को Tamilnadu में बारिश से जुड़ी कई चेतावनी जारी की। मौसम विभाग ने कहा कि अगले सात दिनों तक Tamilnadu के कई शहरों में भारी बारिश होने के आसार हैं। इससे पहले चक्रवाती परिसंचरण के कारण रविवार को दक्षिणी Tamilnadu में भारी बारिश हुई। कई इलाके और घर जलमग्न हो गए। वहीं थमीराबरानी नदी उफान पर है, जिसको लेकर मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने अधिकारियों को दक्षिणी Tamilnadu में नदी जोड़ो परियोजना के तहत ड्राई रन को चिन्हित करते हुए अतिरिक्त जल को कनाडियन चैनल में छोड़ने के लिए निर्देश दिए हैं। शनिवार को चक्रवाती परिसंचरण भूमध्य रेखीय हिंद महासागर और दक्षिण श्रीलंका तट से सटे दक्षिण पश्चिम बंगाल की खाड़ी के निचले क्षोभमंडल स्तर पर था। दक्षिण Tamilnadu के कई इलाकों में सोमवार को हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना थी। वहीं कन्याकुमारी, तिरुनेलवेली, थूथुकुडी और तेनकासी के अलग अलग इलाकों में भारी बारिश के भी आसार हैं। मंगलवार को दक्षिण Tamilnadu में कई जगहों पर, उत्तरी Tamilnadu, पुडुचेरी और कराईकल में एक या दो जगहों पर हल्की से मध्यम बारिश, एक या दो जगहों पर गरज और बिजली गिरने की भी संभावना बताई गई है। बुधवार से शनिवार तक Tamilnadu, पुडुचेरी और कराईकल में कई जगह बारिश होने की संभावना है। इस भारी बारिश के कारण कोविलपट्टी के आसपास की नदियाँ और झीलें अपनी पूरी क्षमता पर पहुँच गई हैं और झीलों से पानी बह रहा है। इसके अलावा कोविलपट्टी और इनाम मनियाची इलाकों में बारिश का पानी नदी से बाहर निकलने लगा तो पानी को रोकने के लिए रेत से भरी बोरियाँ और जेसीबी मशीन का इस्तेमाल किया गया। वहीं जिला विकास अधिकारी ने कहा कि कोविलपट्टी पंचायत में चालीस झीलें भरी हुई हैं, दो झीलें क्षतिग्रस्त हुई, हमने उनकी मरम्मत की। बाकी झीलों की लगातार निगरानी करी जा रही है। यदि झील में कोई दरार आती है तो हम उसे तुरंत ठीक कराने के लिए तैयार रहेंगे।